Hello my dear young viewers and my dear friends और मेरे नन्हे मुन्ने दोस्तों, कैसे हैं आप? पढ़ाई कैसी चल रही है? बाकी सब्जेक्ट्स को भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। हाँ, इंग्लिश की बुक पूर्वी आपकी नहीं लगी है, लेकिन फिर भी सभी सब्जेक्ट्स को ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। Okay, yes, now you are most welcome in Naayab Thoughts In English and your friend is here, myself Renu. और आज हम पढ़ने जा रहे हैं यूनिट नंबर टू। पूर्वी में यूनिट्स है ना, यूनिट नंबर टू जिसका नाम है friendships, और इसके तीन पार्ट हैं। फर्स्ट पार्ट है द अनलाइकली बेस्ट फ्रेंड्स, जिसमें एक एलिफेंट और डॉग की स्टोरी थी। और दूसरा इसका पार्ट है प्रेयर, अ फ्रेंड्स प्रेयर, कि हम अपने मित्रों के लिए क्या प्रार्थना करते हैं। Now it's turn to read part number three, the story the chair. बहुत ही इंटरेस्टिंग एक इंस्पिरेशनल कहानी है कि आप अपने आपके आसपास बहुत सारे लोग होते हैं। स्कूल में आपकी क्लास में अगर थर्टी स्टूडेंट्स हैं तो सभी आपके दोस्त मित्र होते हैं, लेकिन ये पहचानना बहुत मुश्किल है कि आपका रियल फ्रेंड कौन है जो लाइफ लॉन्ग आपके साथ रहेगा, आपके जॉयज़ और सौरों को शेयर करेगा, आपकी सक्सेस में खुश होगा और आपकी लाइफ को ब्राइट बनाएगा और आपकी लाइफ को फुल ऑफ डिलाइटनेस, आपकी लाइफ को डिलाइटेड करेगा। ठीक है, तो इसमें एक ऐसा ही कैरेक्टर है मारियो, जिस जो कि बहुत गप लगाता है, बोस्टेड ऑफ, वो बहुत ज़्यादा गप लगाता है कि मेरे तो बहुत सारे मित्र हैं, अपने दादाजी से कहता है। तो उसके दादाजी कहते हैं ठीक है, एक चेयर का टेस्ट करती हैं। तो इसीलिए स्टोरी का नाम क्या है, द चेयर. एक चेयर का टेस्ट करते हैं, तुम्हें खुद पता चल जाएगा कि कौन से ऐसे फ्रेंड्स हैं जो कि तुम्हारे ओरिजिनल फ्रेंड्स हैं, ऑथेंटिक फ्रेंड्स हैं और वाकई तुम्हारे फ्रेंड्स कहलाने लायक हैं। Okay, now I am going to start the lesson. Let us do these activities before we read. हम इन एक्टिविटीज़ को करते हैं पढ़ने से पहले। Write two words that come to your mind when you think of friendship. जब आप जब भी फ्रेंडशिप वर्ड, मित्रता नाम के शब्द को अपने मन में लाते हैं, तब क्या होता है कि जो दो वर्ड्स जो, जो भी आ, जो है वो दो वर्ड्स जो है आपके दिमाग में कौन से आ जाते हैं जब भी आप मित्रता जैसे वर्ड को सोचते हैं। Now find some more words that are related to friendships from the grid. और ग्रिड के अंदर से कुछ और वर्ड्स भी आपको निकालने हैं जो कि आपके लिए जो है वो आप बहुत ज़रूरी हैं। यू कैन सर्च हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली। हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली आपको पता है खड़े उसमें, और आपको पता है जैसे बैठे उसमें और खड़े उसमें जो भी आपको सर्च करने हैं। Okay, there are eight words, यहाँ पे आठ ऐसे वर्ड्स है। One word has been marked as an example, एक वर्ड आपके लिए उदाहरण के लिए दिया गया है और वो वर्ड क्या है देख सकते हैं आप, हेल्पफुल। ओके, आप देख सकते हैं बेटा यहाँ पे ये आ जाइए, देखिए हेल्पफुल यहाँ पर दिया हुआ है। ऐसे ही आप बहुत सारे इस ग्रिड के अंदर से जो है वो वर्ड ले सकते हैं। एक वर्ड मुझे सामने ही दिखाई दे रहा है एंड that is loyal, है ना। जब भी हम मित्र की बात करते हैं तो क्या होता है, हमारे दिमाग में एक वर्ड आ जाता है। एक और वर्ड आ गया है सामने ही, ट्रस्ट। तो ऐसे ही आपको बहुत सारे वर्ड्स जो भी आपको दिखाई देते हैं इस ग्रिड के अंदर, वो आपने जो है वो नोटिस करने हैं, उनको ग्रिड में मार्क करना है। नाउ देखते हैं हम, देखिए fill in the blanks to complete the words which mean the same as friend और फ्रेंड्स। आपको यहाँ फिल अप भरने हैं जो कि कंप्लीट करना है आपको वर्ड्स को, और जिनका मतलब होता है फ्रेंड या फ्रेंड्स, मित्र या बहुत सारे मित्र, with the help of the meaning. और देखिए मीनिंग दिया हुआ और वर्ड आपको कंप्लीट करना है। A person who, uh, who you do things together with, एक वो व्यक्ति जो कि सभी काम आपके साथ करता है, वो है आपका partner, P A R T N E R. Okay, now on an informal word for friends, और फ्रेंड्स के लिए एक इनफॉर्मल वर्ड्स क्या होता है जो कि हम बड़े प्यार प्यार में भी बोलते हैं, आजकल की एक स्लैंग लैंग्वेज चल रही है, तो यहाँ पर ये है buddies, B U double D I E S. Okay, now a person who you spend a lot of time with, एक वो व्यक्ति जिसके साथ आप ज़्यादातर समय गुजारते हैं, तो वो है कंपेनियन, है ना। और फिर children who are in the same class as you at school, और वो स्टूडेंट्स, uh, वो मित्र जो कि आपकी क्लास के अंदर ही हैं, तो वो होते हैं classmates. Now there are so many words for a friend, friend के लिए बहुत सारे वर्ड्स आ सकते हैं। What do you call a friend in your own language, आपकी लैंग्वेज में फ्रेंड को क्या कहते हैं। ओके ना, let us read first part. देखिए, there was a boy called Mario, एक लड़का था जिसका नाम मारियो था। Who loved to have lots of friends, जो बड़ा प्यार करता था कि उसके बहुत सारे मित्र हैं। He showed off, showed off का मतलब दिखावा करना, गप लगाना, और वह बहुत दिखावा करता था। Always talking about how many friends he had at school, और हर बार बात ही करता रहता था कि स्कूल में उसके कितने मित्र हैं। And how he was so friendly with everyone, और वह ये भी बताना चाहता था कि वह सबके साथ कितना ज़्यादा फ्रेंडली है, सबके साथ वह कितना मित्रतापूर्ण व्यवहार रखता है। Now One day his grandfather said to him, एक दिन उसके ग्रैंडफादर कौन, दादाजी ने उससे कहा, Mario I bet you a fruit chaat. मैं शर्त लगाता हूँ और शर्त में फ्रूट चाट लगाता हूँ। फ्रूट चाट तो आपको पता ही है ना बेटा, जो अलग अलग फ्रूट्स होते हैं छोटे छोटे पीसेस करके और उसमें मसाला डाल करके चाट बना के खाया जाता है। तो दादाजी कहते हैं मारियो मैं फ्रूट चाट की शर्त लगा सकता हूँ, you don't have as many friends as you think you have. तुम्हारे उतने मित्र हैं ही नहीं जितना कि तुम सोचते हो कि तुम्हारे पास मित्र हैं, पर तुम्हारे पास उतने मित्र हैं ही नहीं। Now I am sure many of them are nothing more than companions or partners, और मैं ये पक्का कह सकता हूँ कि उनमें से ज़्यादातर कंपेनियन हैं या फिर तुम्हारे पार्टनर हैं। ओके, नाउ कंपेनियन जो कि ज़्यादातर समय साथ रहते हैं, लेकिन जो ज़्यादातर समय साथ रहते हैं बेटा ज़रूरी नहीं होता कि वो हमारे मित्र हों। पार्टनर वो होते हैं जो कि हमारे, हम मान लीजिए हम क्लास में टीचर ने काम दिया है तो दो स्टूडेंट मिलकर के काम कर रहे हैं, तो ये पार्टनर होती हैं, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि कंपेनियन और पार्टनर हमारे ट्रस्टवर्दी और हमारे ओरिजिनल फ्रेंड्स हों। Now Mario accepted the bet readily, और रेडिली का मीनिंग बिना किसी प्रॉब्लम के मारियो ने उनकी इस शर्त को स्वीकार कर लिया। एक्सेप्टेड मीनिंग स्वीकार कर लिया। However he was not sure how he could test, और हालाँकि उसे ये पक्का पता नहीं था कि वह इस बात का टेस्ट परीक्षण कैसे करे, whether his schoolmates were real friends और नॉट, कि उसके जो स्कूल के संगी साथी हैं वो उसके सच्चे मित्र हैं या नहीं। So he asked his grandpa for help, इसलिए उसने अपने दादाजी की सहायता मांगी। ही सजेस्टेड, दादाजी ने सुझाव दिया, ही यहाँ पर बेटा दादाजी के लिए आए, ग्रैंडफादर के लिए। उन्होंने सुझाव दिया, I have exactly what you need, मेरे पास बिल्कुल वही ठीक चीज़ है जो कि जिस चीज़ की तुम्हें ज़रूरत है। It is in the attic. Attic क्या होता है बेटा? हम कमरों के अंदर एक छोटा सा जो है मचान बना देते हैं, प्लेटफॉर्म बना देते हैं, जिसमें हम घर की कुछ ऐसी चीज़ें रखते हैं जो कि बहुत जल्दी यूज़ में नहीं आती, ठीक है। एक मचान या प्लेटफॉर्म होता है कमरों के अंदर जिसमें कुछ चीज़ें रखी होती है, उसे एटिक कहते हैं, ठीक है। तो वो it is in the attic, wait here a minute, और ये एटिक में है, एटिक पे रखा हुआ है। मैं तुम्हें एक चीज़ देना चाहता हूँ, वो एटिक पे रखा है, एक मिनट इंतज़ार करो। ग्रैंडपा लेफ्ट, ग्रैंडपा चले गए। Soon returning as though carrying something in his hand, जल्दी से वापस आए, ऐसा लग रहा था जैसे उन्होंने अपने हाथ में कुछ पकड़ रखा था। But Mario could see nothing there, लेकिन मारियो कुछ भी देख नहीं पा रहा था। टेक इट, ये लो। It is very special chair, ये एक बहुत विशेष कुर्सी है।
As it is invisible. Invisible का मीनिंग होता है जिसको देखना संभव ना हो, जो कि अदृश्य हो, दिखाई ना दे रही हो। ग्रैंडफादर ने कहा ये लो एक विशेष कुर्सी, ये अदृश्य कुर्सी है। It is rather tricky to sit on it, लेकिन इस कुर्सी पर बैठना, ट्रिकी का मतलब इसके ऊपर बैठना बड़ी कुशलता की बात है, हर कोई इस अदृश्य कुर्सी पर नहीं बैठ पाता। But if you take it to school and manage to sit on it, लेकिन अगर तुम इसे स्कूल ले जाओ और इस पर बैठने का प्रबंध कर लो, देन देखिए दादाजी के हाथ में कुछ कुछ डॉट डॉट दिख रहे हैं ना, तो ये कि अदृश्य ना कुर्सी है, ठीक है। तो दादाजी ने एटिक पे से ला करके ना मारियो को दी, और, अ, अ, तब तुम अगर इस पर बैठना, अ, बैठ सको, द मैजिक विल वर्क, और तभी ये जादू काम करेगा। And you will be able to tell who your real friends are, और तभी तुम कह पाओगे कि तुम्हारे सच्चे मित्र कौन हैं। Now let us discuss. Mario was very proud of having so many friends. Mario को बड़ा घमंड था कि उसके बहुत मित्र हैं। ये ट्रू है या फॉल्स है? ये ट्रू है। Now what did the grandfather take from the attic? Grandfather मचान पे से क्या लाए? The invisible chair. मैं बेटा सारे आपको इकट्ठे ही एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर एक वीडियो में प्रोवाइड करूंगी, अभी सिर्फ हम चैप्टर पढ़ रहे हैं, ठीक है। Will Mario face any challenges? क्या मारियो ने कोई चुनौतियों को स्वीकार किया था? तो यहाँ पर मारियो ने दादाजी की चुनौती को स्वीकार किया था। Will Mario be able to use the magic? क्या मारियो उस जादू को प्रयोग करने में समर्थ हो पाया या नहीं? हम पढ़ते हैं नेक्स्ट टॉप, अ, पार्ट में। Mario brave and determined. Mario बहुत बहादुर था। डिटरमिन्ड का मीनिंग दृढ़ निश्चय था। Took the strange invisible chair, वह अजीबो गरीब अदृश्य कुर्सी को ले गया। And set off for school, और स्कूल के लिए निकल गया। एट ब्रेक टाइम, और लंच के समय में, he asked everyone to form a circle, उसने अपने सभी मित्रों से कहा कि एक गोल घेरा बना लो। He put himself in the middle, Mario ने अपने आप को बीच में रखा, विद हिज चेयर, अपनी कुर्सी के साथ। नोबडी मूव, कोई हिलना मत। You are about to see something amazing, तुम अभी कुछ ना कुछ अमेजिंग का मीनिंग होता है हैरान कर देने वाला, अभी तुम्हें कुछ ना कुछ हैरान कर देने वाला दिखाई देगा। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं बच्चे कैसे मारियो बार बार गिर रहे हैं और मारियो को देख देख करके बार बार कैसे हंस रहे हैं। Okay, now Mario tried sitting on the chair, और मारियो ने सर्कल के बीच में कुर्सी को रखकर उस पर बैठने की कोशिश की।
हैविंग डिफिकल्टी सीइंग इट, क्योंकि वह उस कुर्सी को देख नहीं पा रहा था, ही मिस्ड, वह बार बार चूक जाता, and fell straight on to his back side, और अपनी पीठ के बल गिर पड़ता। भाई कुर्सी तो थी ही नहीं ना, वो तो एक ऐसा टेस्ट है कि बस कुर्सी दिखाई नहीं दे रही है पर तुम्हें उस कुर्सी पर बैठना है, ठीक है। तो बार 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 वो कुर्सी को मिस कर देता और पीठ के बल गिर जाता। His classmates had a pretty good laugh, और उसके जो संगी साथी थे, क्लास के जो स्टूडेंट्स थे, जिन्हें वह फ्रेंड्स कहता था, वह प्रिटी लाफ, गुड लाफ का मीनिंग बहुत ज़्यादा ज़्यादा जोर जोर से हंसे। नाउ वेट वेट, रुको रुको, जस्ट अ साइलेंट, और थोड़ी देर के लिए just a slight technical problem, शायद इस कुर्सी में कोई तकनीकी खराबी आ गई है, उसने कहा। ट्राइंग अगेन, दोबारा बैठने की कोशिश की, but again he missed the seat, लेकिन दोबारा वह सीट पर बैठने से चूक गया। Causing more surprised looks and laughter, अब उसने देखा कि उसने देखा कि बच्चे और ज़्यादा हैरान थे और और ज़्यादा हंस रहे थे। Mario would not give up, लेकिन मारियो ने अपनी कोशिशें नहीं छोड़ी। He kept trying to sit on the magic chair, और वह उस मैजिक चेयर पर लगातार बैठने की कोशिश करता रहा। And kept falling to the, to the ground, और वह लगातार ज़मीन पर गिरता रहा। Until suddenly he tried again and did not fall, और अंत में उसने एक कोशिश और की और वह नहीं गिरा। This time he sat hanging in mid air, और इस बार वह बैठ गया हवा में झूलते हुए। कुर्सी तो है नहीं बेटा, लेकिन वो बैठ गया हवा में झूलते हुए। Then he finally experienced the magic, और तब अंत में उसने अनुभव किया उस जादू का, that his grandfather had been talking about, जिस जादू के बारे में उसके दादाजी बता रहे थे। लुकिंग अराउंड, उसने चारों ओर देखा। मारियो सॉ, मारियो ने देखा Guneet, Asma and Deepa, three of his buddies, और उसने देखा मारियो ने गुनीत, अस्मा और दीपा, जो कि उसके तीन बडीज, उसके मित्र थे, होल्डिंग हिम अप, उन तीनों ने मारियो को पकड़ रखा था, so he would not fall, जिससे कि वे ना गिर पाए। Meanwhile many others, many others he had thought of as friends, और उसी दौरान जिन्हें वे अपना अभिन्न मित्र मानता था, बेस्ट फ्रेंड्स मानता था, Had done nothing but made fun of him, और ऐसे लोगों ने जिन्हें वह अपना मित्र मानता था उन्होंने कुछ नहीं किया और सिर्फ वे उसका मजाक उड़ाते रहे। Enjoying each and every fall, और वह एंजॉय करते रहे जब जब भी मारियो ज़मीन पर गिरा। Living with his three friends, he explained to them how his grandfather had so cleverly thought of a way to show him that true friends are those who care for us. और living with his three friends, अपने तीनों मित्रों के साथ उसने वहाँ क्लासरूम को छोड़ा मारियो ने। He explained to them, और उसने उन तीनों को बताया how his grandfather had so cleverly, कि कैसे उसके दादाजी ने बड़ी बुद्धिमानी से थॉट ऑफ अ वे, एक ऐसा तरीका सोच निकाला टू शो हिम दैट, और उसे ये मारियो को ये दिखाने के लिए कि जो सच्चे मित्र होते हैं those who care for us, और वह हमेशा हमारी परवाह करते हैं, वही हमारे सच्चे मित्र होते हैं। अब देखिए गुनीत, अस्मा और दीपा को लगा मारियो बार बार गिर रहा है और मारियो और बाकी सब बच्चे हंस रहे हैं, तो उन्हें अच्छा नहीं लगा कि उसका मजाक बड़ा बना रहे हैं, हंस रहे हैं उसके ऊपर, तो इसीलिए उन तीनों ने आकर उसे संभाल लिया। देखिए now a friend would not be someone who take joy in our bad luck. मित्र वो नहीं होता जो हमारे दुर्भाग्य में खुशियाँ मनाता है। That evening the four children went to see Mario's grandpa. और उसी शाम को चारों बच्चे मारियो के दादा से मिलने गए। As he had won the bet, क्योंकि वह शर्त जीत गए थे। कौन सी शर्त? कि तुम इस इनविजिबल चेयर पर बैठकर दिखाओ। Now they had a great time listening to stories and eating a lot of fruit chaat. और उनका बहुत ही बढ़िया समय बीता। दे कौन है यहाँ पे बेटा? वो चारों बच्चे। चार बच्चे कौन? मारियो, गुनीत, अस्मा एंड दीपा। और उनका बहुत बढ़िया समय मारियो के घर पर बीता, लिसनिंग टू स्टोरीज, उन्होंने कहानियाँ सुनी, and eating a lot of fruit chaat, और खूब खूब सारा फ्रूट चाट खाया। From then on, they used the magic chair test on many occasions. और तब से लेकर उन्होंने इस जादुई कुर्सी का जो जादू था बहुत अवसरों पर यूज़ किया। And whoever passed became friends for life. और जो भी इस टेस्ट में पास हो जाता वो पूरी तमाम ज़िंदगी तक किसी का मित्र बना रहता। देखिए आप, दो लड़कियां दीपा, अस्मा और गुनीत, बाकी के खड़े हुए हैं और हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। देखिए उन तीनों ने कैसे मारियो को संभाल लिया, ठीक है। और मारियो अंत में जो है वो कुर्सी पर बैठ गया। देखिए ऐसा लग रहा है मारियो बैठा हुआ है। Yes now my dear students, अब नेक्स्ट वाले वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज, क्वेश्चन आंसर सब कुछ डिस्कस करेंगे। And thanks for watching my video. और मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ आपकी कि आप मेरी वीडियोस को देख रही हैं, सब्सक्राइब भी कर रही हैं। But you know that it is my new channel and please like share subscribe कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिए, पर प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए good luck and good bye.